क्या आप भी थंबनेल बनाना चाहते हैं? अगर हाँ तो आपने एकदम सही वीडियो पर क्लिक किया है। Hello guys, welcome to my channel crazy R N S. तो आइए आपको लेके चलते हैं अपने वीडियो की तरफ। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिए। तो स्क्रीन पे आने के बाद हमें ये दो ऐप की बहुत ज़रूरत है, पिक्सा आर्ट एंड पिक्सा लैब की। पहले हम पिक्सा आर्ट को ओपन करते हैं और इस पर अपनी एक बैकग्राउंड सेलेक्ट करने के लिए एडिट ए फ़ोटो पर क्लिक करेंगे। एडिट ए फ़ोटो पर क्लिक करने के बाद ये बैकग्राउंड हमें हमारे पास है। आपके पास जो भी हो, आप अपना बैकग्राउंड लगानी हो वो आप लगा सकते हैं। तो ऐड फ़ोटो पर क्लिक करेंगे बैकग्राउंड लगाने के बाद, और इस पर सबसे पहले हम यूट्यूब का एक साइन लगा देते हैं। मैं आपको बना के दिखा रहा हूँ, आप इसी तरह बनाना चाहें तो बना सकते हैं, नहीं तो आप कोई भी लोगो ले सकते हैं। मैं यूट्यूब के लिए बनाना चाह रहा हूँ तो यूट्यूब का एक साइन लिया, ऐड वन पे क्लिक कर दिया। यूट्यूब के साइन को अब थोड़ा सा छोटा करके इसको कॉर्नर पे एडजस्ट कर दिया और इसको फिक्स कर दीजिए। और मेरी वीडियो का जो टाइटल है कि थम अट्रैक्टिव थंबनेल, तो मैं एक इस पर एक और फ़ोटो क्लिक करूँगा थंबनेल वाली, जो मैंने पुराने थंबनेल बनाए हुए हैं उनकी एक फ़ोटो लूँगा, थोड़ा सा क्रॉप करके इसको एक साइड पे एडजस्ट कर दूंगा और इसके ऊपर एक साइन ज़रूर लगाऊंगा कि ये थंबनेल मैंने बनाया कैसे। तो साइन लेने के लिए हम इस पे जाते हैं, एरो पे एरो लिख के सर्च मारते हैं तो ये कई सारे एरो हमारे पास ओपन हो गए। मुझे ये रेड वाला ऊपर बढ़िया लग रहा है, ये इसी को हम सेलेक्ट करते हैं रेड वाले को। अब इस एरो को हम किसी भी एंगल में, किसी भी रोटेशन में रोटेट कर सकते हैं। तो इस ये फ़ोटो जो मैंने बनाई है, ये जो थंबनेल मैंने बनाया है, इसको हम एडजस्ट करते हैं ऊपर की तरफ और इसके साथ का ही थंबनेल हम ऊपर की तरफ लगा देंगे कि मैंने ये थंबनेल बना के अपनी इस वीडियो पर लगाया है। तो ये थंबनेल मेरे पास पहले से बना पड़ा है। जैसे जैसे मैं बता रहा हूँ आप भी ऐसे एडजस्ट कर सकते हैं, कोई भी फ़ोटो उठा के कुछ भी लगा सकते हैं जो आपके थंबनेल को और अट्रैक्टिव बनाए के आजकल थंबनेल देख के लोग वीडियो पर क्लिक करते हैं। तो मैंने इसको सेव कर लिया। अब हम जाते हैं पिक्सल ऐप में। पिक्सल ऐप ओपन करने के बाद थ्री डॉट पे आपने सबसे पहले क्लिक करना है, यूज़ इमेज फ्रॉम गैलरी पे टिक कर देना है। जो मैंने अपनी वीडियो ओ सॉरी जो मैंने अपनी इमेज सेलेक्ट की थी, जो इमेज बनाई थी, मैंने उसको सिलेक्ट कर लिया है। अब इसको हम फिल करते हैं, इसके ऊपर टेक्स्ट लिखते हैं। जो भी आपने टेक्स्ट लिखना है, ये प्लस के साइन पे टेक्स्ट का निशान आ रहा है, इस पर क्लिक कर दिया तो इस पर दो टेक्स्ट हो गए, कोई बात नहीं, हम इसको भी यूज़ करेंगे। एडिट करते हैं इसको, टेक्स्ट को। इसको क्लियर करने के बाद लिख दिया how to make attractive. ये थोड़ा से इसके फ़ॉन्ट बढ़े जा रहे हैं, इसको थोड़ा सा छोटा करेंगे इस लाइन को और इसके साइज़ को भी थोड़ा सा छोटा करेंगे। ये देख रहे हैं इसका साइज़ मैं करके दिखा रहा हूँ आपको। अट्रैक्टिव ओके, यहाँ पे अपना ठीक आ रहा है, नहीं अट्रैक्टिव थोड़ा गलत लग रहा है मेरे को, अट्रैक्टिव को नीचे करना पड़ेगा। तो पहले इसके फ़ॉन्ट सेलेक्ट कर लेते हैं दोस्तों कि हमने कौन से इसके फ़ॉन्ट रखने। इसका, इसको हम नीचे कर लेते हैं अट्रैक्टिव को, जो अट्रैक्टिव लिखा है तब ये हमारा सही दिखेगा ना। तो इसको एडिट करने के बाद ये हमने इसको थोड़ा सा सेंटर में कर लेना, ये यहाँ पे एकदम perfect, how to make attractive. Okay दोस्तों, अब इसको हम कलरिंग पे करें कि थोड़ा सा फ़ॉन्ट और अच्छा करें। ठीक है, कलरिंग करते हैं इसकी। तो कलरिंग करने के लिए ये आपके सामने जैसे ही आप कलर पे क्लिक करेंगे आपके सामने ये सारे दिखाई दे रहे हैं कलर, ऑरेंज, ये सारे। इसको हम करते हैं ग्रीन, ठीक है, ओके ग्रीन अच्छा लग रहा है, अट्रैक्टिव ग्रीन नहीं नहीं, और ऊपर वाला हम ऑरेंज कर देते हैं, how to make, इसको हम ऑरेंज में कर देते हैं। ये देखिए अब अच्छा लग रहा है ना देखने में, how to make attractive. अब नीचे के जो टेक्स्ट है उस पर हम लिख देते हैं thumbnail, thumbnail ये आ गया thumbnail जो हमने लिखा। अब इसके फ़ॉन्ट के साइज़ को जो आपको ए लिखा है दिखाई दे रहा है दोस्तों, आपको इसी पे सारे सब कुछ मिल जाएगा। चाहे इसको बड़ा करना चाहें, थ्री डी करना चाहें, कुछ भी करना चाहें, आपको सारे फ़ॉन्ट इसी पे मिलेंगे, कलरिंग वगैरह। तो इसके हम कलर सेलेक्ट करते हैं येलो, येलो पे हमने सेलेक्ट किया और इसको थोड़ा सा इसका साइज़ जो है, थोड़ा सा साइज़ इसका बड़ा करेंगे। ये जो आपको साइज़ दिख रहा है इसको हमने थोड़ा सा बड़ा कर दिया। अब इसकी जो शेड है, जो शेडो है इसके नीचे, वो भी मैं आपको बताऊंगा। थ्री डी अगर करेंगे इसको, ये इनेबल कर दिया हमने, वर्टिकल जो है इसका हमने इनेबल कर दिया। इनेबल करने के बाद इसको थोड़ा सा इसकी एक मिनट, हाँ ठीक है, इसको थोड़ा सा इसका साइज़ और बड़ा करते हैं। अभी ये अपने को नीचे कुछ साफ क्लियर दिखाई नहीं दे रहा है इसको, एक मिनट आप देख लीजिए जिस तरह मैं वीडियो पे कर रहा हूँ आप ऐसे ही एडिट कर सकते हैं। इनेबल, इसका ब्लर थोड़ा सा ऊपर, ठीक है दोस्तों, अभी ये शेडो जो है इनेबल हो गई अपनी। थोड़ा सा इसको और कलरिंग कलरफुल कर देते हैं थोड़ा साइड साइड इसकी। तो आप देख पा रहे हैं जिस तरह से मैंने इसको बनाया है, आप भी अपना thumbnail ऐसे ही क्रिएट कर सकते हैं। इसके किसी भी रिएक्शन में चाहे टर्न करना हो, चाहे इसको बेंड करना हो, आप इसको कर सकते हैं। तो ये हमारे सामने बन के तैयार हो गया है अपना वीडियो का, जो हमने वीडियो पोस्ट करनी है यूट्यूब पे, उसका thumbnail हमारे सामने बनकर तैयार है। अब ये जो ऊपर फ्लॉपी वाला दिख रहा है इस पे, इस thumbnail को हमने यहाँ पे सेव कर लेना, जो ऊपर सेव का निशान आ रहा है सेव एज ए इमेज पे, सेव इमेज पे करने के बाद।